हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel English with Mokshita में। और आज हम करने वाले हैं 10th class की first poem the dust of snow. Dust आपको पता है धूल, ऑफ स्नो, स्नो यानी बर्फ़ की धूल, यानी पार्टिकल्स ऑफ स्नो। ठीक है, इस पोइम में बेसिकली क्या है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो पोइट है, नेचर पोइट, वो एक मैसेज देना चाहते हैं कि एक छोटी सी इंसिडेंट कैसे हमारे लाइफ के को बदल देती है, मतलब हमारे मूड को कैसे चेंज कर देती है। जैसे आपने बचपन में एक स्टोरी सुनी होगी ना, एक राजा था और वो सोलह बार उसने आक्रमण किया दूसरी अपने राज्य को छीनने के लिए, लेकिन क्या हुआ कि वो हार जाता था हर बार और लास्ट में एक पेड़ दीवार के पास बैठ जाता है। दीवार के पास एक छोटी सी चींटी को देखता है और वो दीवार पे चढ़ती है, वापस गिर जाती है, फिर चढ़ती है, फिर गिर जाती है, ऐसे ऐसे सोलह बार चढ़ी और वापस गिर गई। लेकिन सत्रहवीं बार वो चींटी धीरे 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 करके दीवार पे चढ़ गई। तो इससे किंग को बहुत प्रेरणा मिली और उसने सत्रहवीं बार बिल्कुल जोर से आक्रमण किया और वो जीत गया। तो ऐसे ऐसे उस चींटी ने उस जो किंग है उसकी लाइफ में बहुत बड़ा रोल प्ले किया। इस पोइम में जो क्रो है वो बेसिकली जो पोइट के लाइफ में काफ़ी इम्प्रेसिव, यानी उसका मूड चेंज करता है, बिल्कुल अच्छे से रोल प्ले करता है। जैसे देखो पोइम को ध्यान से पढ़ें। Dust of snow, the way of a crow, way होता है तरीका, वो तरीका एक क्रो जिसमें कौवे ने shook, shake, S H A K E shake होता है ना, S H A K E shake की सेकंड फॉर्म है सुक, तो सेक मतलब हिलाना, तो सुक डाउन यानी जिसने हिला दिया किसको, डस्ट ऑफ स्नो यानी बर्फ़ की धूल को, यानी पार्टिकल्स ऑफ स्नो को, from a hemlock tree. Hemlock होता है एक पॉइजनस ट्री होता है जिसके वाइट फ्लावर्स होते हैं, ठीक है ना, a poisonous tree with white flower, ठीक है। तो एक हेमलॉक ट्री से डस्ट ऑफ स्नो को, पार्टिकल्स ऑफ स्नो को गिरा देता है और क्या होता है, पोइट बैठा होता है सैड मूड में, ठीक है ना, कि जिस तरीके से कौवे ने मेरे ऊपर डस्ट ऑफ स्नो गिराई from a hemlock tree, hemlock tree ने, has given my heart a change of mood, और उसने मेरे जो हृदय से जो सैडनेस थी उसको ख़त्म कर दिया और मेरे मूड को चेंज कर दिया। And save some part of a day I had ruined, और जिसके ऊपर मैं पछताता, रुइंड होता है जिस had a feeling of regret, regret होता है पछताना, ठीक है, कि मुझे पछताने से बचा लिया।
वो मेरे जो दिन है उसको बचा लिया, ठीक है ना। कौवे ने उसके मूड को चेंज कर दिया। तो ये आपकी पोइम थी, यानी उस कौवे ने एक मतलब बर्फ़ के छोटे से कण को गिरा के पेड़ से, हेमलॉक ट्री से, पोइट का मूड चेंज कर दिया, ठीक है। ये आपकी पोइम है। अब देखो पोइम को सबको पता होता है, सभी एक्सप्लेनेशन कर देते हैं, लेकिन मार्क्स किसी के अच्छे आ जाते हैं, किसी के अच्छे नहीं आते हैं। उसका कारण क्या होता है कि आपको जो पोइम है, पोइम में रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने जो पोइटिक डिवाइस यूज की हैं और जो एक्सप्लेनेशन की है उसके बारे में आपको कंप्लीट नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है ना। जैसे आप राइम स्कीम के बारे में आपको पता होगा, राइम स्कीम यानी लय, ठीक है ना। लय जैसे देखो करो सनो, तो करो सनो मिल रही है ना साउंड, तो हम इसको ए पार्ट देते हैं, इसको भी ए दे, लिख देते हैं, ठीक है ना। अब मी ट्री मिल रहा है तो इसको बी दे दिया, इसको भी बी दे दिया। अब हार्ट पार्ट, तो ये मिल रहे हैं, इन साउंड से डिफरेंट है तो इसको हम सी सी दे देते हैं। मूड र्यूड, तो ये भी मिल रहा है, इनको डी डी देते हैं। तो हम एक्सप्लेन, एक्सप्लेन करने के बाद क्या बोलेंगे कि here poet Robert Frost use poetic device rhyme scheme O rhyme scheme A B A B C D C D, ठीक है। और देखो जैसे हिंदी में हम बोलते हैं ना, पोइम को एक्सप्लेन करते हैं तो बोलते हैं कि इसमें अनुप्रास अलंकार का यूज किया है, ऐसे ही इंग्लिश में भी ऐसे ही अलंकार होते हैं, ठीक है ना, जिससे जो पोइम है उसकी सुंदरता बढ़ जाती है। और एलिट्रेशन कब होता है, यानी अनुप्रास अलंकार कब होता है, एलिट्रेशन मीन्स अनुप्रास अलंकार। अनुप्रास अलंकार तब होता है जब रिपीटेड साउंड ऑफ कॉन्सोनेंट होती है, कॉन्सोनेंट की रिपीट साउंड। तो देखो से एस एस यहाँ पे रिपीट साउंड है, तो यहाँ पे कौन सा अलंकार हुआ, एलिट्रेशन यूज हुआ है, है ना, एलिट्रेशन यूज हुआ है, एलिट्रेशन यूज, ठीक है। तो आप एलिट्रेशन यूज बोल दोगे कि here the poetic device alliteration is used. And देखो यहाँ पे देखो सुक ऊ साउंड है, यहाँ पे क्रो ओ साउंड है, डाउन आ स्नो, ठीक है ना, हेमलॉक। तो अब यहाँ पे मूड ऊ, ठीक है ना। तो डिफरेंट साउंड ऑफ जब वावल्स की साउंड हो रही हो डिफरेंट, तो इसको बोलते हैं एनोएंस, एनोनेंस, ठीक है ना। तो हेयर पोइट यूज एनोनेंस यानी रिपीटेड साउंड ऑफ वावल्स, ठीक है। तो ऐसे ऐसे अगर आप अच्छे से एक्सप्लेन करोगे ना, पहले पोएम कहाँ से ली गई है, Dust of Snow by Robert Frost, Robert Frost is a nature poet, here poet use symbolic words, ठीक है ना। तो ऐसे ऐसे आप अच्छे से एक्सप्लेन करोगे तो आपके फुल मार्क्स आएंगे, तो आपके मार्क्स को कोई नहीं काट सकता। तो आप ऐसे ही राइम स्कीम लिखें, आपको बताएं कि पोइट ने क्या क्या यूज किया है, ठीक है, तो कौन सी डिवाइस यूज़ की है, अच्छे से एक्सप्लेन करो, पढ़ते रहें। अगर चैनल आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स करें। Thank you.